हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। हम बात करने वाले हैं जो ये आज ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में जो आज ये सेकंड टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों ये मैच आज दोपहर में एक बज के चालीस मिनट से Manuka Oval Canberra में खेला जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं pitch report से। इस पिच की बात करें दोस्तों तो इस पिच पे टोटल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अभी तक तीन मैच खेले गए हैं, जिसमें से एक मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने वॉन किया है, दो मैच यहाँ पे बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने वॉन किया है। एवरेज स्कोर की बात करें तो इस वेन्यू को एक सौ चवालीस का रहा है, यानी कि दोस्तों एक ये बैलेंस विकेट है, तो आप लोग एक बैलेंस विकेट मान के ही टीम बनाना। अब जो तीन मैच खेले गए अगर आप उसमें देखेंगे तो यहाँ पे एक सौ पचास के बिलो एक बार स्कोर रहा है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में दो बार स्कोर गया है। अब जो इस सीरीज से पहले दो मैच खेले गए उसका स्कोर कार्ड भी मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैच खेला गया यहाँ पे श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो ये थोड़ा लो स्कोरिंग रहा क्योंकि यहाँ पे श्रीलंका ने पहले बैटिंग की थी, तो यहाँ पे श्रीलंका की टीम उतनी स्ट्रांग नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पे थोड़ा लो स्कोरिंग रहा। अब जो इसके पहले मैच खेला गया यहाँ पे इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया के बीच में, आप उसमें देखेंगे तो यहाँ पे इंडिया ने एक सौ साठ बनाया है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों आपको इस मैच में भी एक सौ साठ एक सौ सत्तर के आसपास स्कोर बनता हुआ दिख सकता है। अब यहाँ पे विकेट की बात करें, स्पिन और पेस देखें तो यहाँ पे दोस्तों स्पिनर का अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को चार विकेट मिले हैं, पेसर को नौ मिले हैं। सेकंड इनिंग में यहाँ पे स्पिनर को सात मिले हैं, पेसर को सिर्फ चार मिले हैं। यानी कि दोस्तों फर्स्ट इनिंग में पेसर को ज़्यादा विकेट मिलते हैं, सेकंड इनिंग में स्पिनर को ज़्यादा मिलते हैं। तो आप ये चीज़ देख के चलना। अब यहाँ पे टोटल आप विकेट देखें तो यहाँ पे दोनों मैच को मिला के देखें तो यहाँ पे ग्यारह विकेट स्पिनर को मिले हैं, तेरह पेसर को मिले हैं, यानी कि स्पिनर को भी अच्छी खासी हेल्प है इस वेन्यू पे। तो जो टीम यहाँ पे सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे आप उसके स्पिनर ले सकते हो, जो मेन स्पिनर हैं आप उनको रख सकते हो अपने टीम में। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो यहाँ से David Warner, Aaron Finch open करेंगे, उसके यहाँ पे मिचेल मार्श आएंगे, ग्लेन मैक्सवेल आएंगे, मार्कस स्टोइनिस आएंगे, टिम डेविड आएंगे, मैथ्यू वेड हैं, पैट कमिंस हैं, मिचेल स्टार्क हैं, जॉश हेजलवुड हैं, एडम जैम्पा हैं। तो दोस्तों फर्स्ट जो फर्स्ट टी ट्वेंटी हुआ था आपने उसमें देखा होगा यहाँ पे पैट कमिंस, स्टार्क ये लोग नहीं खेले थे, क्योंकि फर्स्ट जो मैच हुआ था उसमें ये लोग अवेलेबल नहीं थे। अब यहाँ पे ये लोग आ गए हैं स्क्वाड में, दोनों स्क्वाड में थोड़े जो नए प्लेयर हैं सॉरी दोस्तों, दोनों स्क्वाड में जो बड़े प्लेयर हैं वो वापस आ गए हैं, तो थोड़े चेंज हुए हैं दोनों टीम में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है इस टीम इस मैच में। अब दोस्तों अगर इनमें से कोई खेल जाता है तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। अब दोस्तों यहाँ पे हम प्लेयर स्टार्ट्स की बात करें तो यहाँ पे मैथ्यू वेड आप सबको पता है पच्चीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है। उसके यहाँ पे जॉस इंग्लिश ने खेल जाते हैं तो सत्ताईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो हालांकि उतना अच्छा नहीं रहा है पर प्लेयर अच्छे हैं। उसके बाद यहाँ पे एरोन फिंच है दोस्तों चौंतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, उतना अच्छा नहीं रहा है पर एक दो पारियों में अच्छा किया है इन्होंने। उसके यहाँ पर डेविड वार्नर हैं चौंतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म इस सीरीज से पहले देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, यहाँ पे दो पारियों में अच्छा खासा किया है और इस सीरीज में भी अच्छा रहा है, जो लास्ट मैच खेला उसमें भी अच्छा खासा करके आ रहे हैं। उसके यहाँ पे स्टीव स्मिथ हैं पच्चीस का एवरेज रखते हैं, खेलते तो आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं ठीक ठाक है, पर जो टी ट्वेंटी खेले हैं अभी रिसेंट में जो लास्ट के तीन उसमें उसमें कुछ खास नहीं किया है, पर उससे पहले जो ओडीआई मैचेस खेले थे उसमें ठीक ठाक रहा था इनका। तो ये एक ओडीआई के बेहतरीन प्लेयर हैं टी ट्वेंटी के मुकाबले, क्योंकि ये थोड़ा स्लो खेलते हैं तो इसलिए ये ओडीआई के ज़्यादा अच्छे प्लेयर लगते हैं मुझे। फिर अगर, पर अगर खेलते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं, अच्छे ऑप्शन है, आपको टिक कर पॉइंट दे सकते हैं, अपना विकेट इतनी जल्दी नहीं देते हैं। उसके यहाँ पर टिम डेविड है सैंतीस का एवरेज रखते हैं, बीस मैच की ग्यारह इनिंग में पाँच विकेट, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है। यहाँ पे इनकी बात करें ऑलराउंडर की बात करें दोस्तों तो यहाँ से मार्कस स्टोइनिस हैं पैंतालीस मैच की छत्तीस इनिंग छः सौ सैंतालीस रन अट्ठाईस का एवरेज, पैंतालीस मैच की चौबीस इनिंग में चौदह विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, उतना अच्छा नहीं रहा इनका, पर लास्ट में जो मैच खेला उसमें इन्होंने अच्छा खासा किया। यहाँ पे पैंतीस प्लस, हाँ सही है दोस्तों, यहाँ पे पैंतीस प्लस एक विकेट मिला था इनको लास्ट में। उसके यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल लास्ट मैच नहीं खेले थे क्योंकि लास्ट में अवेलेबल नहीं थे, पर ये अब स्क्वाड से जुड़ चुके हैं। जो फर्स्ट मैच हुआ था उसका स्क्वाड अलग था, अब जो सेकंड और थर्ड मैच होगा उसका यहाँ पे स्क्वाड अलग है, तो ये लोग आ चुके हैं वापस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईस का एवरेज रखते हैं मैक्सवेल, पर रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं चल रहा है, पर प्लेयर की बात करें तो टी ट्वेंटी के एक बेहतरीन प्लेयर हैं। उसके यहाँ पे मिचेल मार्श हैं, तीस का एवरेज है, चालीस मैच की बाईस इनिंग में पंद्रह विकेट हैं, पर रिसेंट में बॉलिंग नहीं करा रहे हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इससे पहले देखेंगे तो अच्छा खासा परफॉर्म किया है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा खासा है। उसके यहाँ पे कैमरॉन ग्रीन है, इनकी बात करें सात मैच की सात इनिंग एक सौ छत्तीस रन उन्नीस का एवरेज, सात मैच की छः इनिंग में पाँच विकेट हैं। इसके अलावा अगर आप डोमेस्टिक में देखना चाहें तो यहाँ पे तेरह का एवरेज है, चौदह मैच की दो इनिंग में दो विकेट। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक रहा है। उसके उसके बाद यहाँ पर डेनियल सैम्स हैं, दस मैच की सात इनिंग एक सौ छः रन छब्बीस का एवरेज, एक सौ सॉरी दस मैच की दस इनिंग में सात विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है और प्लेयर की बात करें तो प्लेयर भी अच्छे हैं। उसके यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो केन रिचर्डसन चौंतीस मैचों में तैंतालीस विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। मिचेल स्टार्क वापस आ गए हैं तो आप इनका देखेंगे तिरपन मैचों में उनहत्तर विकेट, ये खेलने वाले हैं तो आप इनका देख के चलें यहाँ पे। तो आप हर एक प्लेयर का यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जॉस हेजलवुड है, पैंतीस मैचों में बावन विकेट, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। एस्टोन एगर का देखेंगे छियालीस मैचों में सैंतालीस विकेट प्लस छियालीस मैच की अट्ठाईस इनिंग में दो सौ सतहत्तर रन भी हैं, बारह के एवरेज से रन भी बनाए, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। अगर खेल जाते तो एक अच्छे ऑप्शन है यहाँ पे, left handed bat, left arm orthodox bowler हैं, तो अगर ये खेलते हैं तो ट्राइबल ऑप्शन रहेंगे। उसके यहाँ पे पैट कमिंस हैं, ये भी एक अच्छे ऑप्शन है, अच्छा स्टार्ट रखते हैं। शेन अबॉट का देखेंगे तो ये भी अच्छे हैं, पर इनके चांसेस अभी कम है। एडम जैम्पा की बात करें तो ये भी दोस्तों एक विकेट टेकिंग बॉलर है, सड़सठ मैचों में पचहत्तर विकेट ले चुके हैं अभी तक, तो ये रिकॉर्ड है। अब दोस्तों यहाँ पे इंग्लैंड की टीम की बात करें तो यहाँ पे Alex Hales, Jos Buttler open करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डेविड मलान आएंगे, बेन स्टोक्स हैं, हैरी ब्रूक हैं, मोइन अली हैं, सैम करन हैं, क्रिस वॉक्स हैं, आदिल रशीद हैं, रीस टोपली हैं, मार्क वुड हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन हो सकती है। अब दोस्तों लास्ट मैच में यहाँ पे मलान को काफ़ी नीचे भेजा गया था, पर मेरे हिसाब से ये इस मैच में आपको वन डाउन ही बैटिंग करते हुए दिखेंगे, क्योंकि ये वन डाउन ही बैटिंग करते हैं। अब दोस्तों अगर इनमें से कोई खेल जाता है तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ पे प्लेयर स्टार्ट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आपको हर एक प्लेयर का स्टार्ट्स मिल जाएगा, तो अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको टीम बनाते टाइम काफ़ी हेल्प मिलेगी। बाकी मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट में समझा दूंगा। तो यहाँ पे जॉस बटलर, इनके बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत है नहीं, आप सबको पता है, बेहतरीन प्लेयर है यहाँ पे इंग्लैंड के, और रिसेंट फॉर्म भी इनका काफ़ी बेहतरीन रहा है। फिलिप सॉल्ट तेईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो पाकिस्तान की सीरीज पे जो अभी पाकिस्तान में खेल के आ रहे हैं उसमें उतना अच्छा नहीं किया था, लास्ट के दो मैचों में ठीक ठाक रहा था, पर उससे पहले उतना अच्छा नहीं किया था। पर प्लेयर की बात करें तो अच्छे प्लेयर हैं, हिट और मिस टाइप के अगर टिक गए तो काफ़ी लंबा करके देंगे या फिर जल्दी चले जाएंगे। उसके यहाँ पे बैटिंग की बात करें तो एलेक्स हील्स इकतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। डेविड मलान सैंतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म इनका देखेंगे तो इनका भी उतना अच्छा नहीं रहा है, जो अभी पाकिस्तान के साथ खेल के आ रहे हैं उसमें इन्होंने भी उतना अच्छा नहीं किया है। पर यहाँ पे प्लेयर की बात करें तो इंपॉर्टेंट है, लियाम लिविंग लिविंगस्टोन है, तेईस मैच की उन्नीस इनिंग तीन सौ अड़सठ रन इक्कीस का एवरेज, यहाँ पे तेईस मैच की पंद्रह इनिंग में बारह विकेट भी हैं, और रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। उसके बाद यहाँ पे हैरी ब्रूक हैं, इनका भी रिसेंट फॉर्म पाकिस्तान के खिलाफ जो भी खेल के आ रहे हैं काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म किया है। आठ मैच की आठ इनिंग में दो सौ तिरपन रन बयालीस का एवरेज, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। आप इनको जीएल में जरूर ट्राई करना। आप दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर की बात करें, यहाँ पे दोस्तों मोइन अली है, इनके बारे में बात करें उनसठ मैच की तिरपन इनिंग आठ सौ बयासी रन इक्कीस का एवरेज, उनसठ मैच की इक्यावन इनिंग में चालीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो उतना अच्छा नहीं रहा है, और यहाँ पे बैटिंग भी काफ़ी नीचे कर रहे हैं, बॉलिंग भी करा नहीं रहे हैं, तो ये उतने अच्छे रहेंगे नहीं, आप इनको जीएल में ही ट्राई करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बेन स्टोक्स हैं, उन्नीस का एवरेज, पैंतीस मैच की उनतीस इनिंग में उन्नीस विकेट है। रिसेंट फॉर्म अभी जो टेस्ट मैच खेला उसमें ठीक ठाक रहा है इनका, अच्छा किया है।
अच्छे प्लेयर हैं, अच्छा करके दे सकते हैं, पर इनके भी ओवर कट रहे हैं। यहाँ पे दो ही ओवर लास्ट में डाले थे, प्लस आपको टू रन बैटिंग करेंगे तो अच्छा खासा करके दे सकते हैं, अच्छे प्लेयर हैं। उसके यहाँ पे लियाम लिविंगस्टोन भी वापस आ गए। यहाँ पे इनका देखेंगे तो चौदह का एवरेज है, ग्यारह मैच की ग्यारह इनिंग में छः विकेट है, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं। उसके बाद सैम करन तेरह का एवरेज, चौबीस मैच की चौबीस इनिंग अट्ठारह विकेट, रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक रहा है। उसके बाद डेविड विली पंद्रह का एवरेज, पर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो काफ़ी गजब करा है, जो अभी पाकिस्तान के खिलाफ खेल के आ रहे हैं। लास्ट के तीन मैच में अगर आप उठाएंगे तो दो दो विकेट लेके आए, छः विकेट हैं। उसके अलावा यहाँ पे इकतालीस मैच की इकतालीस इनिंग में पचास विकेट अपने करियर में ले चुके हैं, अच्छे प्लेयर हैं। उसके बाद यहाँ पे बॉलिंग की बात करें तो क्रिस वॉक सोलह मैच की आठ इनिंग अंठानवे रन चौबीस का एवरेज, सोलह मैच की सोलह इनिंग पंद्रह विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। इससे पहले इन्होंने एफसी क्रिकेट खेला है, जो घरेलू टेस्ट मैचेस होते हैं उसमें अच्छा खासा किया इन्होंने। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जॉर्डन है, अगर खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन है। यहाँ पे इक्यासी मैच की अस्सी इनिंग में नब्बे विकेट हैं, प्लस पंद्रह के एवरेज से रन भी बनाए और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। अगर खेल जाते हैं तो अच्छे ऑप्शन है, मैन बॉलर है ये भी अपनी टीम के। उसके यहाँ पे आदिल रशीद अस्सी मैचों में सत्तासी विकेट, रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। रीस टोपली सत्रह में सत्रह विकेट, रिसेंट फॉर्म इनका भी अच्छा। यहाँ पे मार्क वुड बीस मैचों में उनतीस विकेट, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा और लास्ट मैच में भी काफ़ी अच्छा किया इन्होंने। उसके यहाँ पे मार्क सॉरी दोस्तों रिचर्ड ग्लीसन है, छः मैचों में नौ विकेट, रिसेंट फॉर्म हालांकि इनका उतना अच्छा नहीं रहा है पर प्लेयर अच्छे हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर टेमल मिल्स हैं, तेरह मैचों में बारह विकेट इनके हैं और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, तो खेलते हैं तो अच्छे ऑप्शन रहेंगे ये भी। तो देखेंगे कौन खेलता है कौन नहीं, वो तो हमको कंफर्म लाइनअप के बाद ही पता लगेगा। तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। आप दोस्तों यहाँ पे हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम ने अभी तक हेड टू हेड में 21 मैच खेले हैं, जिसमें से 10 ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं, 9 इंग्लैंड ने जीते हैं, दो मैच नॉट रिजल्ट रहे हैं। तो ये रिकॉर्ड है, लगभग दोनों टीम बराबर की हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें टॉप पिक जो हेड टू हेड में जो अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, मैं सिर्फ उन्हीं का रिकॉर्ड लेके आया हूँ, इनके अलावा जो प्लेयर हैं उनके एवरेज रिकॉर्ड है, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है। तो एरोन फिंच, आप इनका देखेंगे तो बेहतरीन रिकॉर्ड रहता है यहाँ पे, इंग्लैंड के खिलाफ चौदह मैच खेले हैं जिसमें 606 रन पचपन का एवरेज। तो एरोन फिंच का सबसे बेहतरीन रिकॉर्ड है यहाँ पे इंग्लैंड के खिलाफ, पर रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, पर प्लेयर की बात करें तो यहाँ पे रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रखते हैं। उसके अलावा जॉस बटलर तेरह मैचों में 460 रन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, इकतालीस का एवरेज, तो इनका अच्छा रिकॉर्ड है। उसके अलावा एलेक्स हील्स दस मैचों में 307 रन तीस का एवरेज। मोइन अली का देखेंगे तो सात मैचों में 120 रन चालीस का एवरेज, पर मोइन अली यहाँ पर काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं और बॉलिंग भी करा नहीं रहे, तो ये उतने इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। तो ये कुछ रिकॉर्ड हैं। अब दोस्तों यहाँ पे प्लेयर बैटल की बात करें तो यहाँ पे Aaron Finch versus Adil Rashid पचास बॉल खेली है यहाँ पे राशिद की फिंच ने, जिसमें बासठ रन बनाए, दो बार आउट किया, तो पचास बॉलों में दो बार आउट किया, उतना खास है नहीं है। उसके अलावा यहाँ पे Glenn Maxwell versus आदिल रशीद का देखेंगे तो यहाँ पे चौंतीस बॉलों में छप्पन रन बनाया और दो बार यहाँ पे आदिल रशीद ने इनको भी आउट किया है। तो आदिल रशीद कहीं ना कहीं यहाँ पे दोनों को परेशान तो कर रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पे डेविड मलान है, डेविड मलान वर्सेस जंपा का देखेंगे तो बत्तीस बॉल पचास रन, और यहाँ पे बत्तीस बॉलों में दो बार मलान को भी जंपा ने आउट किया है। तो यही इंपॉर्टेंट प्लेयर बैटल थे, मैंने वही लेके हैं। अब दोस्तों यहाँ पे सी वी सी ऑप्शन की बात करें तो इस मैच में यहाँ पे स्मॉल लीग में बात करें तो यहाँ पे David Warner, Jos Buttler, Mitchell Starc और यहाँ पे जॉस हेजलवुड, आप इन लोगों को ट्राई कर सकते हैं सीवीसी। पर यहाँ पे स्टार्क और जॉस हेजलवुड को आप लोग तभी ट्राई करना जब यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करे, तब आप लोग इनको ट्राई कर सकते हैं, इनमें से भी किसी को भी बना सकते हैं। उसके अलावा अगर आप लोग जीएल खेलते हैं तो आप उसमें फिर यहाँ पे Alex Hales, Moeen Ali, Mark Wood और पैट कमिंस को ट्राई कर सकते हैं। तो ये जीएल के लिए अच्छे ऑप्शन होंगे। अब दोस्तों अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने बनाई है, वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि टॉस के फाइनल टीम आपको यहीं पर मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपनी टीम की तरफ। तो दोस्तों आप लोग विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे Philip Salt, sorry Jos Buttler है, फिलिप सॉल्ट है, मैथ्यू वेड है और यहाँ से जॉस इंग्लिस है। तो अभी जॉस इंग्लिस, फिलिप सॉल्ट का खेलना कंफर्म नहीं है, तो अभी आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन है, मैथ्यू वेड और यहाँ पे जॉस बटलर। तो मैंने यहाँ पे जॉस बटलर को ही लिया है जो कि सेफ ऑप्शन है और मस्ट पिक रहने वाले हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन सी के भी अच्छे ऑप्शन है, तो मैंने इनको लिया है। मैथ्यू वेड को अगर आप लोग ट्राई करना चाहें तो कब तभी करना जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे, क्योंकि काफ़ी नीचे आते हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जॉस बटलर को ही लेके चलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैंने फिलहाल के लिए इनको ही लिया है। अगर यहाँ पे दोस्तों सॉल्ट और यहाँ पे अगर इंग्लिश खेल जाते हैं तो ये लोग भी अच्छे ऑप्शन है, पर फिलहाल के लिए खेल नहीं रहे हैं तो इनके बारे में बात नहीं करते हैं। तो यहाँ पे बैटिंग की बात करें तो David Warner must pick, Alex Hales भी मस्ट पिक, दोनों अपनी टीम के मेन बल्लेबाज हैं। एलेक्स हील्स की बात करें तो एलेक्स हील्स वैसे अगर प्लेयर की बात करें तो हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, चलेंगे तो काफ़ी लंबा करके देंगे वरना जल्दी चले जाएंगे, पर हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं और लास्ट मैच में भी अच्छा खासा किया है, तो फिलहाल के लिए मैंने इनको भी लिया है यहाँ पे। उसके अलावा यहाँ पर डेविड मलान का ऑप्शन है, अगर दोस्तों ये वन डाउन आते हैं तो फिर आप इनको ले सकते हैं, एक अच्छे ऑप्शन है, मैं भी लेके जा सकता हूँ, पर लास्ट में काफ़ी नीचे आए थे तो देखेंगे हम टॉस के बाद पता लग ही जाएगा इनका बैटिंग ऑर्डर, तो उसी हिसाब से अगर मुझे लगेगा लेना चाहिए तो फिर हम लेके चलेंगे, एक अच्छे प्लेयर है। उसके अलावा लिविंग स्टोन खेल जाते तो मस्ट पिक, पर अभी इनका भी कंफर्म नहीं है खेलना। मैंने यहाँ पे एरॉन फिंच को लिया है, जो अभी आपको रिकॉर्ड दिखाया हेड टू हेड में बेहतरीन रिकॉर्ड रखते हैं। ऑस्ट्रेलिया के अगर हम बात करें, अगर ऑस्ट्रेलिया टीम की बात करें तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के इंग्लैंड के खिलाफ सबसे अच्छा रिकॉर्ड इनका ही है, तो मैंने यहाँ पे फिलहाल एरॉन फिंच को लिया है, पर रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं रहा है, पर प्लेयर की बात करें तो काफ़ी अच्छे हैं। उसके अलावा यहाँ पे हैरी ब्रूक को दोस्तों आप लोग जीएल में जरूर ट्राई कर लेना। अगर आप लोग थोड़ा अलग करना चाहते हैं तो आप लोग इनको स्मॉल लीग में भी कर सकते हैं। यहाँ पे इंग्लैंड अगर पहले बैटिंग करती है तब आप ट्राई कर सकते हैं इनको स्मॉल लीग में भी, तो अच्छे प्लेयर हैं। अभी रिसेंट में पाकिस्तान के खिलाफ काफ़ी अच्छा खेल के आ रहे हैं। उसके अलावा स्टीव स्मिथ हैं, अगर खेलते हैं दोस्तों तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं, पर ये ओडीआई के ज़्यादा अच्छे प्लेयर हैं, मैंने टी ट्वेंटी में कम ही लेता हूँ। उसके अलावा यहाँ पर टिम डेविड है, अगर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे तो आप इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए तो रिस्की रहेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर ऑलराउंडर की बात करें तो मैंने यहाँ पे बेन स्टोक्स को लिया है, ग्लेन मैक्सवेल को लिया है। हालांकि ग्लेन मैक्सवेल का रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब है, पर मैंने लिया यहाँ पे टी ट्वेंटी के एक अच्छे प्लेयर है तो मैंने फ़िलहाल के लिए लिया है, पर हो सकता है मैं फाइनल में इनको चेंज कर दूँ। उसके अलावा मोइन अली को आप लोग जीएल में ट्राई करना क्योंकि काफ़ी नीचे आ रहे हैं और बॉलिंग का भी इनका कंफर्म नहीं रहता। उसके अलावा मैंने यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस को लिया है, लास्ट मैच में बैटिंग से भी अच्छे टच में लगे और एक विकेट भी लेके गए, तीन ओवर की बॉलिंग भी कराई थी, तो मैंने इनको भी लिया है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे सैम करन को लिया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन है, अगर यहाँ पे विली खेल जाते तो ये अच्छे ऑप्शन है। मिचेल मार्श का ये अच्छा ऑप्शन है, पर दोस्तों इस मैच में दोस्तों ऑप्शन तो बहुत सारे हैं, पर हम सबको तो नहीं ले सकते। कैमरॉन ग्रीन का भी एक अच्छा ऑप्शन है, पर कैमरॉन ग्रीन को हम तभी लेंगे अगर ये फिर से ओपन करेंगे तभी हम लेंगे, तो इनका बैटिंग ऑर्डर देखेंगे फिर हम इनको लेके चलेंगे। फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है। उसके अलावा यहाँ पे ये लोग अभी इनका कंफर्म नहीं है खेलना, तो अभी इनके बारे में बात नहीं करते हैं। यहाँ पे बॉलिंग की बात करें तो मिचेल स्टार्क को लिया है, जॉस हेजलवुड को लिया, एडम जैम्पा भी एक अच्छे प्लेयर हैं। अगर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे तो फिर उस केस में आप लोग जैम्पा को भी ले सकते हैं, क्योंकि सेकंड इनिंग में स्पिनर को अच्छी खासी हेल्प मिलती है इस वेन्यू पे, तो फिर वो ये चेंज मैं कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है। उसके अलावा यहाँ पे क्रिस वॉक्स को आप लोग ट्रंप के तौर पर ट्राई कर सकते हैं, अच्छे बॉलर हैं तो ये भी अच्छा खासा करके दे सकते हैं। आप लोग इनको जीएल में जरूर ट्राई कर लेना। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पैट कमिंस का एक अच्छा ऑप्शन है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है और ये भी डेथ में बॉलिंग कराते हैं, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, पर हम सबको तो नहीं ले सकते, तो फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया। ऑप्शन आप देखेंगे तो ऑप्शन बहुत सारे हैं इस मैच में, पर फिलहाल के लिए मैं नहीं ले पाया हूँ। उसके अलावा मैंने यहाँ पे मार्क वुड को लिया है, रिसेंट फॉर्म इनका भी काफ़ी बेहतरीन, पाकिस्तान के खिलाफ जो खेला अभी उसमें भी काफ़ी अच्छा करके आ रहे हैं, तो फिलहाल के लिए मैंने इनको लिया है। उसके अलावा यहाँ पर अगर जॉर्डन तो जॉर्डन खेल जाते हैं तो जॉर्डन भी अच्छा ऑप्शन है, आप लोग यहाँ पर टॉपली को ट्राई कर सकते हैं। आदिल रशीद को आप लोग जीएल में ही ट्राई करना, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा रहा नहीं है। और नीचे बात करें तो नीचे भी कोई खेलने वाला मेरे हिसाब से है नहीं है, तो इनके बारे में बात नहीं करते हैं। तो दोस्तों फिलहाल जो मेरी टीम बन रही है यहाँ पे वो कुछ इस प्रकार है, जहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी जॉस बटलर को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने डेविड वार्नर को किया है। आप, आप कोई अदर ऑप्शन देख रहे हैं अगर सीवीसी का, तो आपके पास यहाँ पे अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करती है तो फिर आप लोग जॉस हेजलवुड यहाँ पे मिचेल स्टार्क को बना सकते हैं। उसके अलावा मार्कस स्टोइनिस का भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है, तो आप इन लोगों को सीवीसी ट्राई कर सकते हैं स्मॉल लीग में। फिलहाल के लिए मैं सेफ गया हूँ, मैंने यहाँ पे जॉस बटलर, डेविड वार्नर को ही किया है। अगर इस टीम में कुछ भी चेंज करूँगा तो आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का, तो आप लोग सीधे सीधे जुड़ जाइए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों एक एक लाइक जरूर कर देना।